एक मशूर आदमी ने कभी कहा था, हम अपने शैतान खुद बनाते हैं। किस ने कहा ये, इसका मतलब क्या है, कोई फरण नहीं पड़ता। मैंने कहा क्यूंकि उसने कहा, वो मशूर था। तो अब ये बात दो मशूर लोगों ने कह दिये। हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ, रॉबर्ट अनी जुनियर यानी आरडीजे और उनकी कुछ बैतरिन फिल्मों के बारे में। जिनमें से कुछ तो हिंदी में रिलीज हुई और कुछ नहीं। वैसे तो जातर लोग आरडीजे को आरडीजे को आरण मैन मूवी से ही जानते हैं, जिनमें उन्होंने अरभपती तोनिश टाक का रोल निपाया है। जो कि कहीं न कहीं उनकी प्रस्णाल्थी से भी मैच करता है। जीनियस, कड़ोपती, रोमियो, समाज सेवप। रिपोर्टर के रोल में दिखाये दिये, और उनके साथ दिखाये दिये मार्क एफ्लो यानि के हमारे हल्क, जो कि एक इन्विस्टिगेटर के रोल में है। ये पूरी फिल्म में एक सीरियल किलर के पहचान करने के उपर वेस है। और इसलिए अगर आपको मिस्ट्री और ड्रामा पसंद नहीं है तो हो सकता है आपको ये विल्म थोड़ी बोरी लग सकती है। नंबर चार पर बात करें हम 2005 में रिलिज हुई किस-किस बैंक बैंक। इस फिल्म में आपको क्राइम और एक्षन के साथ कॉमेडी भी देखने के मिलेगी। इस फिल्म में आडिजे ने हैरी लॉक हार्ट का रोल किया है जो कि एक चोर होता है। और पुलिस से भागते हुए अचानक वो एक आडिशन में पहुंच जाता है। जहां उसे एक जासूस के रोल के लिए चुन भी ले आता है। बाद में अपनी क्रश और एक प्राइवेट जासूस की मदद से वो एक modern mystery को भी सुल जाता है। अगर कोई तुमें चूता है तो ये बुरी बात नहीं है ये चलता है। तुम किस तरह की बाते करती हो ह। तीसर नमबर पर है 2010 मियाई फिल्म डिवडेट। ये फिल्म में के adventure comedy drama है जिसमें RDJ ने पीटर हाइमन का रोल किया है। जो कि पहली बार बाब बने वाला होता है और इसलिए वो अटलांटा से घर जाने के लिए अपनी फ्लाइट पकड़ता है। लेकिन रस्ते में उसकी मलवकात होती है इथन ट्रेमले से। जिसका रोल किया है जैक गिले फैंकिस ने जो कि हमें Hangover फिल्म में पहले दिख चुके हैं। जिससे मिलने के बाद पीटर की पूरी जन्नी चेंज हो जाती है। नमबर टू पे है फिल्म ट्रॉपिक ठंडर जो की 2008 में रिल जुई। यह एक एक्शन कोमेडी मूवी है। इस फिल्म में आर्डीजे ने एक ब्लैक एक्टर का रोल किया है। जिसका नाम है किरिकल आजरेस। जो की अपने रोल के लिए चेहरे की प्लास्टिक सर्जिक्रा लेता है। इस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट अपोर्डी आक्टर के रोल के लिए भी आसकर में नॉमिनेशन दी मिला। नमबर बन पर रखा है मैंने सर लाख हॉंस मूवी को जो की 2009 में रिलीज हुई। क्योंकि अगर आपको टोनी स्टार के रोल के लावां आर्डीजे को कोई और रोल पसंद आएगा तो यही है। यह फिल्म क्राइम और मिश्ट्री से भरपूर है। इस फिल्म में आर्डीजे ने सर लाख हॉंसा किरदान निवा है जो की एक जासूस है। इसी रोल को लेकर आर्डीजे ने इसके दूसरे पार्ट में भी काम किया है। जिसका नाम है साल लाख हॉंस एक गेमफाफ सैडोज जो की 2011 में आई। इसके अलाम भी इसका तीसरा पार्ट 2020 में हमें देखने को मिलेगा। कुछ और मोवी की बात करें जो की हिंदी में रिर्ज हुई तो उसमें है 1997 में आई फिल्म टू गर्स एक आय। 1998 में आई फिल्म यूएस मार्शल्स और 2003 में आई फिल्म गवातिका। इसके लामा अगर हम उन फिल्मों की बात करें जो कि हिंदी में रिलीज नहीं हुई लेकिन वो आर्डेजे की बेस्ट फिल्म में है तो उसमें सबसे पहला नाम आता है चैप्लिंग का जो की 1992 में आई जिसके लिए उन्हें पहला आस्कर नोमिनेशन मिला था। इसके बाद लेस दन जीरो जो की 1987 में आई दस सिंगिंग डिटेक्टिव 2003 में आई सौटकर्श 1993 में आई नेचरल वर्म किरन 1994 में आई वांडर बॉइस 2000 में आई और फिल्म दजज जो की 2014 में रिलीज हुई ये सब उनकी वो फिल्म हैं जो की हिंदी में रिलीज नहीं मिलते हैं आपने नेच्ट वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे अपने किसी और फेवरिट एक्टर की फिल्मों के बारे में तब तक के लिए गुड़ बाई